हेलो फ्रेंड्स, आप सबका Physics classes में स्वागत है। हमने अभी तक पीएन डायोड के तल पर होने वाली अभिक्रियाओं तथा उसमें धारा के प्रचालन और उसके अभिलाक्षणिक वक्रों मतलब करेक्टरिस्टिक कर्व के बारे में अभी तक स्टडी की थी। आज हम पीएन डायोड के प्रकारों तथा जीनर ब्रेकडाउन व अवलांश भंजन के बारे में मुख्य रूप से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले अवलांश भंजन। अवलांश भंजन क्या होता है? जब अपने पीएन संधि डायोड को पश्च वाइस में लगाते हैं, तब जैसे ही वोल्टता का मान धीरे धीरे बढ़ाया जाता है तो एक समय ऐसा आ जाता है कि डायोड में उपस्थित अल्पसंख्यक आवेश वाहक तेज़ी से गति करने लग जाते हैं, जिसके कारण वो डायोड के सहसंयोजक बंधों से टकराकर उन्हें तोड़ते हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन और होल्स का युग्म उत्पादन होता है। ये इलेक्ट्रॉन व होल नए बंधों से टकराते हैं और पुनः नए इलेक्ट्रॉन व होल्स के युग्म उत्पादन करते हैं। यह क्रिया लगातार चलती रहती है और पीएन संधि तल से धारा का प्रवाह तेज़ी से होने लग जाता है। डायोड की पश्च वाइस अवस्था में भी धारा इसमें तेज़ी से बहने लग जाती है। अब यदि पीएन संधि तल की अवक्षय परत की मोटाई अत्यंत कम हो तो ये अवलांश भंजन की अवस्था जेनर भंजन या जेनर ब्रेकडाउन कहलाती है। अब मुख्य रूप से डायोडों के प्रकारों के बारे में अध्ययन शुरू करेंगे, जिसमें प्रथम प्रकार का डायोड है जेनर डायोड। जेनर डायोड मुख्य रूप से साधारण डायोड ही है, जिसे पश्च वाइस अवस्था में लगाया जाता है। यह किसी परिपथ में वोल्ट वोल्टता नियंत्रित करने या वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में उपयोग में लिया जाता है। जिस प्रतिरोध के सिरों पर वोल्टता नियंत्रित करनी हो, उसके समांतर क्रम में जीनर डायोड का उपयोग किया जाता है। जीनर डायोड का सिंबल ये होता है, जैसे अपने कोई अनियंत्रित वोल्टता वी आई थी, अब इसे नियंत्रित करने के लिए अपने एक जीनर डायोड जिसके सिरों पर वोल्टता नियंत्रित करनी है उसके समांतर क्रम में, उस प्रतिरोध के समांतर क्रम में जीनर डायोड लगा दिया और इस प्रतिरोध के सिरों पर जो वोल्टता मिलेगी वो नियंत्रित वोल्टता मिलेगी। अब ये वोल्टता नियंत्रित वोल्टता कैसे मिलती है? जैसे अपने कोई निश्चित वोल्टता कर ली 10 वोल्ट, तो अपने जीनर डायोड भी ऐसा लगाते हैं जिसकी जीनर वोल्टता 10 वोल्ट हो। यदि 10 वोल्ट से कम वोल्टता आएगी तो लगातार अपने को वोल्टता मिलती रहेगी। जैसे 10 वोल्ट से अधिक वोल्टता का मान होगा तो डायोड का ब्रेकडाउन हो जाएगा, मतलब जीनर ब्रेकडाउन हो जाएगा, जिसके कारण एक्स्ट्रा करंट होगा या एक्स्ट्रा वोल्टेज होगी, वो जीनर डायोड में से होकर प्रवाहित होगी और प्रतिरोध के सिरों पर वोल्टता का मान लगातार नियंत्रित रहेगा। जीनर डायोड का मुख्य रूप से उपयोग वोल्टता नियंत्रक के रूप में ही किया जाता है। डायोड का दूसरा मुख्य प्रकार फोटो डायोड है। इसे भी परिपथ में पश्वाइस में ही उपयोग में किया जाता है। फोटो डायोड का मुख्य उपयोग प्रकाश प्रवर्धित युक्तियाँ बनाने में, ध्वनि के पुनरुत्पादन में, प्रकाश चलित स्विचों में आदि में किया जाता है। डायोड का तीसरा प्रकार एलईडी मतलब लाइट एमिटेड डायोड या प्रकाश उत्सर्जक डायोड होता है। इसका मुख्य रूप से उपयोग तेजी से या तीव्र कार्यरत स्विचों में किया जाता है। एलईडी या प्रकाश उत्सर्जक डायोड को बनाने के लिए मुख्य रूप से गैलियम फास्फाइड या गैलियम आर्सेनाइड फास्फाइड जैसे अर्धचालकों का उपयोग किया जाता है। इसमें साधारण सिलिकॉन या जर्मेनियम से बने डायोड का उपयोग नहीं किया जाता, क्योंकि उन डायोडों में धारा प्रवाहित होने के कारण ऊष्मा ऊर्जा प्राप्त होती है, प्रकाश ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। इस तरह से डायोड के तीन मुख्य प्रकार जेनर डायोड, एलईडी मतलब प्रकाश उत्सर्जक डायोड व फोटो डायोड हैं। डायोड के प्रकारों के पश्चात हम अब दिष्टकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। दिष्टकरण मतलब रेक्टिफिकेशन। दिष्टकरण क्या होता है? एसी धारा को डीसी धारा में बदलना ही क्या कहलाता है? दिष्टकरण या रेक्टिफिकेशन। मतलब एसी धारा या एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज मतलब डायरेक्ट करंट में चेंज करना ही क्या कहलाता है? दिष्टकरण। एसी मतलब प्रत्यावर्ती धारा और डीसी मतलब दिष्ट धारा। एसी को डीसी में बदलने के लिए एसी को डीसी में बदलने के लिए प्रयुक्त युक्तियाँ दिष्टकारी या रेक्टिफायर कहलाती। दिष्टकारी मुख्य रूप से तीन प्रकार के हैं, जिसमें पहला है अर्ध तरंग दिष्टकारी, दूसरा है पूर्ण तरंग दिष्टकारी और तीसरा है सेतु दिष्टकारी या ब्रिज रेक्टिफायर। जिसमें सर्वप्रथम हम अर्ध तरंग दिष्टकारी के बारे में अध्ययन शुरू करेंगे। ये अर्ध तरंग दिष्टकारी या हाफ वेव रेक्टिफायर का परिपथ चित्र है। अर्ध तरंग दिष्टकारी में मुख्य रूप से एक डायोड का उपयोग किया जाता है, जबकि पूर्ण तरंग दिष्टकारी में दो डायोडों का प्रयोग किया जाता है और सेतु दिष्टकारी में चार डायोडों का प्रयोग किया जाता है। अर्ध तरंग दिष्टकारी में जिस प्रत्यावर्ती वोल्टता को मतलब एसी वोल्टेज को चेंज करना है, उसे ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली से जोड़ देते हैं। ये ट्रांसफार्मर है, इसकी प्राथमिक कुंडली है प्राइमरी कॉइल। ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली या सेकेंडरी कॉइल से पीएन डायोड जोड़ देते हैं। पीएन डायोड के पी सिरे को जो ट्रांसफार्मर है उसके ए सिरे से, ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली के ए सिरे से और एन सिरे को प्रतिरोध आर द्वारा द्वितीय कुंडली के पी सिरे से जोड़ दिया जाता। अब जैसे दी गई एसी वोल्टेज इस तरह की है, जिसका पहला आधा चक्कर जैसे ये पाई, दो पाई, मतलब या से टी लिख सकते हैं, टी बाई टू मतलब हाफ, और ये टी, ये है इनपुट वोल्टेज दी गई वोल्टता। तो पहले ये एसी वोल्टेज है, एसी वोल्टता के पहले आधे चक्र में जो ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली है इसका ए सिरा पॉजिटिव और बी सिरा नेगेटिव होता है, जिसके कारण पी एन डायोड का पी सिरा प्लस से मतलब पॉजिटिव से और एन सिरा माइनस से जुड़ा है और पी एन डायोड इस समय अग्र अवस्था में कार्य करता है, जिसके कारण पी एन डायोड में से धारा का चालन होता है और लोड प्रतिरोध आर के सिरों पर अपने को निर्गत वोल्टता प्राप्त होती है। तो जैसे दी गई वोल्टता तो ये थी और पहले आधे चक्कर में लोड प्रतिरोध में से वोल्टता प्राप्त हो रही है और डायोड अगर वह इसमें है, इस कारण अपने को निर्गत वोल्टता भी प्राप्त होती है। परंतु परंतु अगले आधे चक्कर में ए सिरा नेगेटिव और बी सिरा पॉजिटिव हो जाता है, जिसके कारण पी एन डायोड पश्च वायस में कार्य करने लग जाता है और जिसके कारण डायोड में से कोई धारा प्रवाह नहीं होता है। डायोड में से धारा प्रवाह नहीं होने के कारण प्रतिरोध आर के सिरों पर कोई निर्गत वोल्टता प्राप्त नहीं होती। तो जैसे अपने दी गई वोल्टता तो ये है अगले आधे चक्कर में, पर जो निर्गत वोल्टता है वो प्राप्त नहीं होगी। इसी तरह अगले आधे साइकिल में या अगले आधे चक्कर में द्वितीय कुंडली का ए सिरा फिर से पॉजिटिव और बी सिरा नेगेटिव हो जाता है, जिसके कारण फिर डायोड अगर वह इसमें कार्य करता है और लोड प्रतिरोध आर के सिरों पर अपने को निर्गत वोल्टता प्राप्त होती है। तो अगले हाफ साइकिल में भी अपने को वोल्टता प्राप्त होगी, जैसे इसमें दी गई वोल्टता है तो वैसे प्राप्त होगी। और उससे अगले आधे चक्र में फिर दोबारा से ए सिरा नेगेटिव और बी सिरा पॉजिटिव हो जाता है, जिससे डायोड पश्च वायस में होगा और प्रतिरोध के सिरों पर कोई वोल्टता प्राप्त नहीं होगी। धारा प्रवाह नहीं होगा तो प्रतिरोध के सिरों पर वोल्टता प्राप्त नहीं होगी। तो इसके कारण यहाँ से वोल्टता तो प्राप्त हो रही है, मतलब दी गई वोल्टता तो है अगले आधे चक्कर में, पर निर्गत वोल्टता प्राप्त नहीं हो रही। तो अब इससे देखने से स्पष्ट हो रहा है कि जो पूर्ण तरंग के रूप में एसी वोल्टता दी जा रही थी वो अर्ध तरंग दिष्टकारी द्वारा अर्ध तरंग में परिवर्तित हो रही है। इस तरह अर्ध तरंग दिष्टकारी द्वारा एसी वोल्टेज का दिष्टकरण किया जा सकता है। अब इसके पश्चात पूर्ण तरंग दिष्टकारी और सेतु दिष्टकारी के बारे में अब आगे कल अध्ययन किया जाएगा।